हाई एवरिवन तो आज मेरे पास है दो डिफरेंट गैसेस पहली है हेलियम और दूसरी है सलफर हेग्जाफ्लोराइड और अकोडिंग टू साइंस अगर आप इसे ब्रीध करते हैं तो यह आपकी वोईस को चेंज कर देती है लेकिन किस तरीके से लेट्स ट्राइट तो पहल अन्दर ब्रीथ करने वाला हूँ तो हलो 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 हई लाव मैं तो बच्चा वन गया हाहा हाहा हो मैं गड़्ध इससली होता है क्योंकि हीलियम न्मल एट से ज्यादा हलकी होती है यानि करीब करीब 6 गुणा हलकी होती है और जब आप इसे breathe कर लेते हैं तो यह आपके प्रेविडों के अंदर बढ़ जाती है और अब जब आप बोलते हैं तो कुछ इस तरह की voice effect देखने को मिलता है लेकिन don't worry इसका असर कुछी देर तक रहता है जब तक helium आपके अंदर रहती है तब तक आपके आवाज ऐसे होते हैं बाकि यह नॉर्मल हो जाती है और दूसरी है हमारे पास sulfur hexafloride यह इसके बिलकुल उलट है यानि अगर आप इस gas को अपने अंदर बीद करते हैं तो आपके हवाज काफी बारी हो जाती है क्योंकि यह भी हवाज से चे गुना बारी है लेट्स त्याइट आइट अलसो यह काफी मत्तार होगा अगे हेलो हेलो मैं नम इस मिस्टर इंडियन हैकर इस लाइकर जैसे मैं शेतान हूँ मैं शेतान हूँ और मैं आज कुछ आपको शेतानी करने वाला हूँ चेली कुछ नए आओ और कुछ डिफरेंट ट्राय करते हैं और करते हैं कुछ दमाठेदार एकस्पेरिमेंट यानि कि कुछ केमिकल लोचाव तो गाइस अब हमारे पास यहां पर है दो डिफरेंट केमिकल साइडोजन पैरोक्साइड 30 परसेंट और पोटेश्यम आयोडाइड और हमारे साइंस यह कहती है कि हमें इन्हें मिक्स नहीं करना चाहिए लेकिन क्यूं चलिए पता लगाते हैं जहां तक मुझे अंदाज है जब मैं इसको इसमें मिक्स करता हूं तो काफी तेज रियक्शन होती है यह दोनों सेम ही चीज है मैंने थोड़ा सा इसमें कलर अलग अलग यूस किया ताकि कुछ अच्छा दे सेरल इसमें मैं पारा ऑ्यूस युट फव 안 है युटि उंख कर अलग ध बाल अब Esp झिज करता है ताकि कर अप्या टर्ड़ाज मैं वआले को बणसी किया और तेज कि दूस्याज खटाजी Tay झाल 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 झाल